हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Yes bank की, बट मैं उससे पहले बताना चाहूँगा कि मैंने फ्राइडे को एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बोला था कि मंडे को या फ्राइडे को ये ब्लास्ट होने वाला है, बट ये नहीं हुआ, ट्यूसडे को ऊपर जा रहा है ये। बट जैसे ये ऊपर जाता है, आज यूसी लगने के चांसेस थे इसमें, ऑपरेटर फिर से एंटर हो जाता है। बट जितने बायर्स थे, मतलब जो ख़रीद रहे थे, उतने ही बेचने वाले आ जाते हैं। वो कैसे आ जाते हैं? ऑपरेटर। ऑपरेटर नहीं चाह रहा है कि ये बैंक ऊपर जाए। आप समझिए, 27 को मीटिंग है और लोगों को लगता है कि इसमें कुछ अच्छा होने वाला है, जब ही इतने सारे बायर्स बाय कर रहे हैं Yes bank को, बट ऑपरेटर नहीं चाह रहा है कि ये ऊपर जाए, इसलिए बेचने वाले लोग ज़्यादा कर दिए जाते हैं आर्टिफिशियली तरीके से। इसलिए मैंने आपसे बोल रहा हूँ कि इस बैंक से अभी थोड़े से दिन दूर रहिए, इवन 27 तक देखिए कि ये स्टेबल होता है, क्योंकि ये आर्टिफिशियली चल रहा है। सारे चार्ट ब्रेक कर दिए हैं इसने। जो ऑपरेटर चाह रहा है वो Yes bank में हो रहा है, और जो न्यू रिटेलर्स हैं, जो रिटेलर्स हैं जिनका पैसा लगा हुआ है, उनको लूटा जा रहा है, टू बी ऑनेस्ट। नहीं तो ये अभी तक 20 होना चाहिए था, बट इसको नीचे लेके जाया जा रहा है। इसलिए मैं बोलता हूँ आपसे कि जिस स्टॉक में Operators हों उससे दूर रहें, क्योंकि रिटेलर्स के हाथ में कुछ नहीं रहता, ऑपरेटर जो चाहता है वो होता है, और जिसकी वजह से रिटेलर्स का बहुत सारा मनी लूटा जाता है, वही Yes bank में हो रहा है। बट आपको 27 को देखना होगा कि क्या अनाउंसमेंट आती है, और हो सकेगा तो मैं सबसे लेटेस्ट वीडियो लाके आपको दूंगा जिससे आपको पता पड़े कि क्या सेंटीमेंट है। बट एक चीज़ और है, जो लोग बाय कर रहे हैं उनको लगता है कि 27 को कुछ अच्छा होने वाला है, इसलिए इतनी ह्यूज क्वांटिटी में स्टॉक उठाए जा रहे हैं। तो देखते हैं 27 को क्या होता है। स्टिल मैं ये कहूँगा कि आपको अभी इसे बाय ना करें, 27 तक देखें, और इसमें ऑपरेटर पक्का शामिल है, तो अगर वो चाहेगा तो ये स्टॉक ऊपर जाएगा, नहीं तो नीचे जाएगा। तो देखते हैं 27 को क्या होता है। जो भी न्यूज़ आएगी मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा, और आप ऐसे ही मुझे फॉलो करते रहिए तो आपको लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहेंगी।